Envelope of glory podcast में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं आत्मा, प्राण और शरीर के विषय में। यह पॉडकास्ट और इसकी जो शिक्षाएं हैं वो एंड्रू वोमेक के द्वारा लिखी हुई किताब परमेश्वर का वचन दुधारी तलवार से भी पैना है, इससे लिया गया है। मैंने आठ वर्ष की आयु में नया जन्म पा लिया था। अगले ही दिन जब मैं स्कूल गया तब मेरे मित्र मुझ में फर्क को देख सकते थे। वह एक मौलिक परिवर्तन था जिसने मुझे बदल दिया। समय बीतते बीतते अधिकांश मसीहों के समान मैं भी धर्म में फंस गया। मैं इस सोच के जाल में फंस गया कि परमेश्वर का अनुग्रह प्राप्त करने के लिए मुझे कुछ करना होगा। इसने मुझे परमेश्वर को संतुष्ट करने के लिए अपने आप को पर्याप्त अच्छा बनने की झंझट में डाल दिया, पर हमेशा कमी मुझ में बनी रही। अपने नया जन्म प्राप्त करने के दस वर्ष पश्चात मैंने अनुभव किया कि आखिरकार परमेश्वर से मेरा सामना नाटकीय रूप से हो गया। यहाँ पर लेखक कहता है कि किस प्रकार से आठ वर्ष की आयु में उसने नया जन्म पाया था और उसके बाद वो अपने विद्यालय में गया और वहां पे उसके व्यवहार और उसके आचरण में परिवर्तन तो था, लेकिन धीरे-धीरे समय के बीतते साथ ही वो धर्म में फंस गया, धार्मिक क्रियाकलापों में फंस गया। वो अपने आप से परमेश्वर को प्रसन्न करने की कोशिश करने लगा। अपने कर्मों से ही अपने धार्मिकता का निर्णय, अपने अच्छे और बुरे होने का निर्णय करने लगा। लेकिन उसके बाद वो एक नाटकीय घटना का वर्णन करता है। तेईस मार्च सन उन्नीस सौ अड़सठ को शनिवार की रात्रि अपने कुछ मित्रों के साथ मैं प्रार्थना में था। तब परमेश्वर ने मेरी आंखों के सामने से पर्दा हटाया और मैंने देखा कि मैं कितना बड़ा पाखंडी हूँ। मैंने यह देखा कि मैं सिर्फ अपने लिए कर रहा था। मैं परमेश्वर और दूसरों की सहमति प्राप्त करने का प्रयास कर रहा था। मैंने अपने सबसे करीबी दोस्तों के सामने उस रात अपने आप को उंडेल दिया। फिर मैंने अपने उन सभी पापों का अंगीकार किया जिन्हें मैं सोच सकता था। उस वक्त मैंने सोचा, परमेश्वर मेरे हृदय की वास्तविक स्थिति को पहली बार देख रहा है। वह उसे ठीक उसी रूप में देख रहा था जैसा मैं वास्तव में हूँ। मैं जिन चीजों को देख रहा था वह इतनी बदसूरत थी कि मैंने यह सोचा कि परमेश्वर मुझे मार ही डालेगा। पर परमेश्वर की ओर से प्रकोप व अस्वीकृति के बजाय मैंने परमेश्वर के प्रेम के उंडेले जाने को देखा। यह ऐसा अनुभव था जिसने मुझे पूर्ण रूप से बदल दिया। उस रात के बाद साढ़े चार महीनों तक मैं परमेश्वर की उपस्थिति में था। यह ऐसा था मानो मैं किसी स्थान को गया और मैंने अपने जीवन में परमेश्वर के प्रेम को पहली बार पाया। मैं जान गया कि इसका मेरे जीवन से कोई संबंध नहीं है, यह केवल परमेश्वर के अनुग्रह से है। आप सोचेंगे इतने सामर्थ्यपूर्ण अनुभव के बाद मैं बहुत सुखमय जीवन बिता पाया, पर इसके ठीक विपरीत मेरे जीवन में संघर्षों की शुरुआत हो गई। जब मैं सबसे बुरी दशा में था तब मैंने परमेश्वर के प्रेम और आनंद को अनुभव किया, परंतु साढ़े चार महीनों के बाद मेरा भावनात्मक तूफान शांत हो गया। मैंने अपने मस्तिष्क में हमेशा जिन बातों पर विश्वास किया था, उनका जो मैंने हृदय में महसूस किया था, उनसे मेल बिठाने का मैं प्रयास कर रहा था। मुझे हमेशा सिखाया गया था कि मेरे लिए परमेश्वर का प्रेम मैं कितना पवित्र हूँ इस पर आधारित है, मेरे काम कितने पवित्र हैं इस पर आधारित है। मैं जितना ज्यादा पवित्र काम करूंगा, परमेश्वर मुझसे उतना ज्यादा प्रेम करेगा। परमेश्वर मेरे कामों के आधार पर मुझसे प्रसन्न होता है। यही मेरे मन में था। फिर भी मैंने अब कुछ पूर्ण रूप से भिन्न बात का अनुभव किया। यह मेरे अनुभव और मेरी बुद्धि में टकराव था। बुद्धि आपके जीवन में एक प्रभावशाली शक्ति है। वचन कहता है कि मनुष्य अपने हृदय में जैसा सोचता है वैसा ही वह बनेगा। नीति वचन तेईस अध्याय और उसके सातवें पद में परमेश्वर का वचन कहता है कि मनुष्य जैसा सोचता है वैसा ही वह बनते जाता है और वैसा ही वह बनेगा। अपने मन के विचारों को आप देखिए। इस वक्त आपके मन के विचार एक तरह के दर्पण है कि आप किस तरह का व्यक्तित्व बनते जा रहे हैं। अगर आप आंख बंद करके स्मरण करें और कई चीजों को याद करें, दस साल पहले, आठ साल पहले, पांच साल पहले जब आपने विश्वास प्राप्त किया, तब भी आप क्या वैसे ही थे? तब भी क्या आपके मन के विचार ऐसे ही थे जैसे आज हैं? तो संभल जाए। परमेश्वर से किन बातों के विषय में आपकी भेंट हुई है इसका महत्व नहीं है, परंतु जिस तरह से आप सोचेंगे उसी मार्ग से आपका जीवन चलेगा। यह बाइबल की महान सच्चाइयों में से एक है और उसे समझना महत्वपूर्ण है। बाइबल की महान सच्चाइयों में से एक है कि मन बहुत शक्तिशाली है। यहाँ ENVELOPE OF GLORY, यहाँ ENVELOPE OF GLORY चैनल में भी हमारा उद्देश्य यही है कि हम मन के नवीनीकरण में प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले हर एक व्यक्ति की सहायता कर सके। मन का नवीनीकरण अत्यंत महत्वपूर्ण चरण है परमेश्वर के द्वारा हमारे लिए रखे हुए संपूर्ण आशीषों को प्राप्त करने के लिए। जिस तरह से आप सोचेंगे उसी मार्ग में आपका जीवन चलेगा। किसी ने कहा है कि आप जैसा सोचते हो वैसा ही वह आप, और बाइबल से ही यह उदाहरण लिया गया है। कई बेस्ट सेलर बुक्स लिखे गए हैं अमेरिका में और दुनिया में, जिनका नाम ही है जैसा मनुष्य सोचता है वैसा वह आप है। जैसा मनुष्य सोचता है वैसा वह आप है। इस शीर्षक के साथ ऐसी कई किताबें बेस्ट सेलर बन गई, लेकिन परमेश्वर का वचन हमारे पास है और उसमें लिखा हुआ है पहले से, खुदा ने हमें बता दिया है कि तुम जैसा सोचते हो वैसा ही बनते जाओगे। इसलिए अपने मन को नया करना बहुत जरूरी है। मैंने परमेश्वर के मैंने परमेश्वर के प्रेम को अनुभव किया था, परंतु मेरी विचार शैली में तुरंत नवीनीकरण नहीं हुआ। परंतु मेरी विचार शैली में तुरंत नवीनीकरण नहीं हुआ। आपके सिर पर हाथ घुमाकर कोई आपकी बुद्धि को नहीं बदल सकता। आपके सर पर कितना भी बड़ा प्रचारक हाथ रख दे, आपकी बुद्धि उसे नहीं बदलेगी। यद्यपि अनुभवों का आप पर प्रभाव हो सकता है, परंतु जिस बात पर आप विश्वास करते हैं उसमें बदलाव आएगा, यह आवश्यक नहीं है अगर आप सुनियोजित तरीके से अपने विचारों को बदलने पर विश्वास नहीं करते हैं। अगर आप सोचते हैं कि बहुत बड़ा प्रचारक या कोई बहुत बड़ा भविष्यवक्ता आपके सर पर हाथ रखेगा और उससे आपके मन के सारे विचार बदल जाएंगे, तो आप गलत सोच रहे हैं, क्योंकि विचारों का बदलना और विचारों का नया होना एक सुनियोजित प्रक्रिया है। इसलिए आपके विचारों को बदलने के लिए आपको सुनियोजित ढंग से आपकी बुद्धि को नया बनाना होगा। आपको अपनी विचार शैली बदलनी होगी, क्योंकि परमेश्वर का वचन रोमियो की किताब बारहवां अध्याय और उसके दूसरे पद में साफ तौर पर हमसे बात करता है और कहता है, इस संसार के समान ना बनो, परंतु तुम्हारे मन तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। मन को नया करने के लिए किसी भी प्रकार के भविष्यवाणी या किसी महान प्रचारक के हाथ रखे जाने मात्र से नहीं होता। आपके लिए भविष्यवाणी हुई होगी, आपके साथ चमत्कार होगा, बहुत अच्छी बात है, प्रभु की स्तुति हो। लेकिन उस चमत्कार और उस भविष्यवाणी के बाद क्या? आपके साथ अद्भुत घटनाएं भी होंगी, लेकिन उन अद्भुत घटनाओं के बाद क्या? आप मुर्दे को जिंदा करोगे, लेकिन उसके बाद क्या? हर दिन हर पल प्रभु के साथ चलने के लिए एक नए मन की जरूरत है, और यह नया मन किस प्रकार हम प्राप्त करेंगे, आने वाले एपिसोड्स में हम इस बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।